लेकिन जैसे कैसे आफिरकार बात आगे बढ़ी तो हमने कहा कि हम आएंगे आपकी भावनाओं से भरा संदेश पिछली बार भी पराप्थ हुआ लेकिन हम नहीं पहुंच पाए उसको और उस कमी को मैं पूरा करना चाहता तो लेकिन बीच में तुछ बाधा और आगई जब यहां जिस स्थान पर हम ये कारेक्रम का आयोगन कर रहे हैं इस कारेक्रम के स्थान को की बुकिंग दिशाए तो फिर बात ये चलेगी कैसे हो पाएगा हमने बात करी सब साथियों से हमने कहा कि आगे हमने कहा एक दिन आगे पिछे करिए चौदा से करिए हमने कहा कि तेरा तारिक्रम को करना ही है एक तारिकरम हम बारा तारिक्रम के कैंसल कर सकते हैं तो हमने जानकारी दी नहीं और फिर ये तैय हुआ कि बारा तारी को आज के दिन इस कारिक्रां का आईजन करेंगे लेकिन मेरी बहुत महत्वपून बैठक थी और उस बैठक में रहना मेरे लिए आवश्चक था इसलिए मुझे लग रहा था कि मैं दोपहर के बाद ही यहां पर आप आँगा अब सायोग देखिए आप लोगों की भावनां कितने जो है वो मजबूत थी जो हमारी वैठक थी जो मत्वपून बैठक थी वो बैठक ही कैंसल हो गए वह पोस्पोन हो गई रात को संदेश मिला तो हमने कहा कि आपका कारेक्रम किस वक्त होता है वो था हम 11 बज़े के बाद शुरू कर रहे हैं तो हमने क्या हम साथे 11 बज़े में आ जाए हैं और आज सब कुछ में बहुत कुछी हुई है आप सब के बीच में आकर के यहां मैं समय पर भी पहुँआ हैं हम समय से थोड़ा देर पहुंचे हैं लेकिन उसके बादूद हम सबका यहां दन्दन किया स्वागत किया उसके लिए मैं आपको इंदे से आफ्रावार करता हैं इस राज की कहानी बहुत हमारी बहुत विचित्र है विकित्र है जब हम कॉलेज में पढ़ते थे उसके कॉलेज में बच्चे बहुत कम होता था प्राइविट कॉलेज होता था और दूसरा कॉलेज होता तो मंदी होता था मेरे साथी कुछ मेरे घरवाल ने कहा कि आप कॉलेज पर ना तो चाहते हैं मैंने भी जिद की हमें जा रहा हैं लेकिन घरवाल ने कहा कि हम अरपस आपको पढ़ाने के लिए साधर नहीं पर पढ़ाई ठोड़नी पर हैं दो सातर घर में रहेकर के खेती की दो सातर घर में जाकर के घर में रहेकर क्या मिने पशु चिरा Pill ряд भी गांगल कहते लेकिन आफिरकार दो सालों के बाद फिर जब मैंने और जीद की तो उनने का कि आप तो तरह जो पढ़ा था वो भूल गया अब क्या जाना को दो मैंने का जाना है फिर कॉलेज आए और कॉलेज में आपके एक अलग दुनिया में एक तरह का वो प्रविश्था आमारा समझ भी कि बहुत कुछ देखने को मिला बहुत कुछ सीखने को मिला और पढ़ने के लिए लेजा था लिकिन आज भी मुझे इस बात को मिलाग है कि पढ़ा ही हम कर तो ली हमें लेकिन ठीक तरह से करी और ही कामें लगे जिन्दगी में के बार ऐसा पूर आता है इस बात तो आपको मांते के चलिए जो आपने तैय किया है वो हाशिल होता है ज आप जिस लक्षे को हासिल करने की आगे बढ़ते हैं कई पढ़ा वागते हैं ऐसा अपने जीवन में भी आए और जब हम कॉलेज के उस दौर में पढ़ाई करते हुए चातर सिंगचर में इंवाल्व हुए तो घर वालू को मालू पढ़ा और हमारे उस दौर ने भी इस बास के लिए कहा कि यह लगका विगड़ गया है अब इसको घर बढ़ा दीती है और ऐसी बहुत सारे चीज़ें हुए दो मिने चार मिने के बाद जब घर जाना होता था तो घर बाले ठूब कलास लेते थे और हालात भी ऐसे थे और सभी बोलते थे कि वही तेरा किछ नहीं हो सकता है और हाल सा लगता था हमने का बहुत साथ चीज़ों आमने छोड़ दिया था उपर वाले पर ठोड़ दिया था हम देमी देवत्वापर पर ठोड़ दिया था लेकिन फिर भी मुझे इस बाद की खूशी है कि एक रास्ता जिस रास्ते पर हम चले आखिर कार कहीं एक जगा पहुंची है इसने विचलित के मैं हूँ वहाँ चलते रहना है मजबूत इरादे के साथ आगे बढ़ें कि तुनिशीत रूप से मंजिर कितनी भी कठी हो जटिये लोग उसको आशित किया सकते हैं आज सराज के संदर्वे में अपनी बात कह रहा था सराज के साथ आद्ली आपने का रहनी चाहिए एक जुडाव रहना चाहिए यह हमारी संस्किती का हिस्सा है यह हमारी पहचान है इसको अलग हो करके नहीं किना चाहिए इसलिए हमने सराज पूरा वैली सराज को एक जगत हैं इसराज की एक जगत है होने के बाद सभाविक रूप से आप अलग-अलग फिल्म जाएंगे अलग-अलग शेट भी जाएंगे सभी नातो मास्टर बन पाएंगे सभी नातो प्रफेसर बन पाएंगे सभी नातो टॉक्टर बन पाएंगे नामिजिनरी संस्किती को जीवित रखने के लिए चराज के साथ अपना समंध्र हमेशा करी बनाए रखें यह बहुत आवर्शिक है मैं हमेशे सब्सक्राइब कैसा लेतिव तो हमको आज किस दौर में मिला है अंदर अंदर मोधी लीके लोग जिन्होंने अपने जीवन का कंड कंड पल पल खंड खंड जो है बहुत और जिन्होंने भारत को अमरे राष्ट को इतना इतनी पहचान दी गया है तो सब्भावी करूप से हमारा विदाई तो हमता है उस पहचान को मजबूर करने वाले को हम भी मजबूर करें आज इस कारेक्रम में आप सम लोग सांस्कृति कारेक्रम के लिए यहां पर आउजिन करने के लिए आए और इस पर हम बहुत बड़ा घाशन देते रहें वो उचित नहीं है यह मुझे इस बार की कुशी है कि आपकी शुब काम ना है आप सबका आशिरवाद इस तरह से रहा इस राज बड़ान सबाक्षेत्र का पर अपनी जित तो करते हुए आज मुझे 27 वर्ष होगे लगाता है आज में हिमाजार प्रदेश की विजान सबार में लगातार एक ही विजान सबास से बीतने वाला लगातार चठी बार कर भी है कि एक बात है और वो सब सब वो पाये तो शराजी साथ के बाई शराजी उज्जया है वह तुमाजी बोड़ना पढ़े जाए और हम बोलते हैं जब सराजी यह सुरू लगता है ना तो फिर जोर के लगता हुए पिर यह सार होती है इस बात तुमान के चलना चाहिए कि लोह बोलते थे कि बडी निता है यह बह shitty निता रहे हैं लेकिन आप सब प्यार गिया कि इस तरह का ब्यार गिए इस तरह का समेश दिया सराज को भूल है कि हमार्चर पर्डेश कि बड़े बड़े निता रहने के पारतूद पिर जी मारजन का जीदेशिके मारजन जो बाजन है, 38,000 किसी करना है, 28,000 तक है, आज से पहले राप है, हम जिन्दगी में हैं, मैं कितने भी जनम दूँ, मैं तो चराज का दिन चुकता करें नहीं सकता हुआ, आपे जिमा बगता सा, दाई तो बनता था, इस रादिन हम से वाक्षेतर के अत्रजर काम करेंगा, पांसाग के अंदर इतना बहतर किया जा सकता, तो वो करने की कोशिश में, आप बे, आपने वो दौर बहुत कम लोगों ने देख्या होंगे, कुछ लोगों ने देख्या होंगे, जब मैं बिलाइक बना तो सोड़ा पंचाइटी को सटके थी, वो भी सटके एक कोने को छू प्रफशेतर की सफ की सफ पंचाइट में, एकी सफ पंचाइट सेंगे, ठीक है, जाओ रहे के जाए, जीवन में मुझे सबसे बड़ी पीडा इसी बात को लेकर की होती थी, कि मेरे सहादी के पीड़ का गोच किस तरह से उतार सके है, क्योंकि हमने स्वाइम अपने अपने से लेखा है, लेकिन अब परिवर्तन आया है, गुरुष दिशान हम आगे पड़े हैं, और हमारे यहां दॉक्टर जनक जी, यह भी इनका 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 इलाका भी है, हमारे इलाके तरह है, ब्रमौर का इलाका, पांगी का इलाका, तो यहां पर जब स्राजी भैशन कर रहे आज से यहां पर तो पूछ रहे थे कि भी इस राजी है, आप ऐसे राजी नहीं रहे हैं, मैंने बहुत बदलाव आ गया है, बहुत बेतरे इनका से आपने प्रस्तुतियां दी हैं, और अच्छे तलाकार हमारे यहां तरहां स्राल प्रक शेत से रहे हैं, और आप लोग भी अच्छा कर रहे हैं कॉलेज के जमाने की ये जीवन वो है ने जो कॉलेज का जो आपको पढ़ाई करें ये जिन्दगी का सबसे बेहतरी बेहतरी पढ़ाव है आपकी जीवन है परिवार हम सोचते हैं अपना रविश्य की चीनता सभावी करूप से होती है बहुत सरी चीन्दों की चीनता होती है लेकिन आगे क्या पढ़ाव जो है वह और कशिनाई का कि मैं भी जब कॉलेज में पढ़ता था तो जिन्दगी का मैं महसूस करता हूँ कि वही एक ऐसा एक का समय था जो एक स्वार्णिम था उसके बाद तो आदमी कई हिस्तों में हो जाता है परिवार की जिम्हावारी समाज की जिम्हावारी ये जिम्हावारी अपनी जिम्हावारी बहुत सरी इसलिए इस जीवन को अ कि तरह से जीए यह बहुत आवर्षिक है और हमेशा अपने मून से जुड़ेबाए अपने संस्किति स्राज की संस्किति कभी तब बीच बीच में आपने जब सराजी में जाएं तो सराजी में बात किया तो अब हम गवरी गाओं में जाते हैं तो हम दादू बैठा है तो हम हिंदी में ही बात करते हैं तो वहां सराजी में बात करने हो तो जैसे वो दो अच्छी तरह से समझ सकते हैं मुझे अच्छी तरह से याद है कि मेरा दादू बहुत प्यार करते थे उनकों, आले नहीं है दुनिया में, लेकिन जब गाउन जाते थे उनक साथ बैठे थे गन्तू बैठे थे, बहुत साथ चीज़ें उनके सुनने को पराणी कानिया सुनने को मीठी थी, कैसे वक्तर थी, कैसे सारी चीज़ों को लेकर के, लेकिन अपनी पहाड़ी संस्किती में, अपनी पहाड़ी भाशा में बात करने के मज़ा तो इसलिए पहाड़ी भाशा को मत भूली, पहाड़ी पहाड़ी भाशा को हमेशा कॉलेज में भी बहुते रहतुर दोदा, जब यह जहां भी जात आविव थarny प्रत्र मणों करदों आここ 11 former एक व्यक्ती का ओक यह दो डुकर्थनिपा नहीं यह अब सभत काई आव works समाजन दाएतों कि दिश्क्री से हम क्या कर सकते हैं इस बाद को ले करके हम सब लोग पो काम अ कि अ पर तता हराष्ट के निर्मान के इकारे में हम किस प्रकार से बेतर धिन से काम कर सकते हैं। आज अमार ली सौभागे की बात है। एक पूरे देशब्वर में एक अलग बाता बरते हैं। ठीक है, धर्म के नाम पर चप्चा, आस्ता के नाम पर चप्चा तो होती रही है। लेकिन ये कार्खन हम सब लोग के लिए सौभागे शायल है। कि भागवाल राम चंदर जी के जर्म स्थान पर बहुत लंबी समय से मंद्र का निर्मार के लिए जो संगस्थ चल रहा था, वो अपने लखशे को पराती है। लोग बोलते हैं इस बात को लेकर के, कि उससे क्या होगा। हर चीज में हमको ये तलाशना नहीं चाहिए कि क्या हासिए देगा। और मैं क्या सकता हूं कि हमने भारत में इस बढ़ाव को जो हासिए कि ये बहुत बड़ी उप्लबती है। अजारल की संखे में धीवर की पुर्वानिया जिन लोगों ने दी आज भव्य मंदिर राम चिंदर जीका बंद करके वहां पर प्रांध बपिश्चा का कारिकर उप्लबती हुआ। इसलिए हम सम लोग सो बादे शाली है। ने तो यही बात को कहते हुए। आओ हम आगे पढ़ें। और जहां पुरे देश्वर में इस बात को लेकर के आजकर के दौर में एक महाल है। इस राष्ट को कौन आगे बढ़ा सकते हैं। इस राष्ट का जो कारिकर कौन बेटर नहीं से कर सकते हैं। उस दिश्टी से फुले मंद से विचार करते हैं। हुए हमाओं। सयोग करें, मस्तब करें। यहीं मुझे आख सब के वीच में कहना है।